नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। दोस्तों, कर्ज एक ऐसी चीज़ है, ऐसी परेशानी है जो अगर पीछा ना छोड़े तो जीवन जैसे ठहर जाता है। और आजकल के आधुनिक जीवन में कर्ज लेना भी ज़रूरी है। यहाँ तक कि लोग फ्रिज भी लेते हैं तो वो भी लोन पे इंस्टॉलमेंट में दस बारह जमा कर रहे हैं। गाड़ी भी लिया वैसे ही, फ्लैट भी लिया वैसे ही। असल में हर चीज़ों के दाम ही इतने हैं कि हमारे पास उतने पैसे नहीं होते, तो हम चाहते हैं चलो भाई महीने महीने कुछ कमाएँगे और वसूल कर देंगे। ऐसे में जब हम कर्ज से मुक्ति नहीं पा रहे हों, सोचा तो था जब लिया था कर्ज वापस कर लेंगे, लेकिन वापस नहीं कर पा रहे हैं, तब क्या होगा? लाइफ ठहर सी जाती है। जीवन में बहुत सारी परेशानियाँ आ जाती है, जीवन लगता है जैसे अंधकार में चला गया है, कुछ और आगे का रास्ता ही नहीं दिखता। कर्ज वैसे तो है बहुत अच्छी, संभल गए तो अच्छा है, नहीं संभल पाए तब बुरा हो जाता है। सबसे पहली बात तो हम आपसे शुरुआत में ही कहना चाहेंगे, कर्ज कभी भी ना ही मंगलवार के दिन लें और ना ही दें। शनिवार के दिन अगर कर्ज लिया तो कर्ज चुकाने में पता नहीं दो चार जन्म तो लग ही जाएंगे। और मंगलवार के दिन अगर आपने कर्ज लिया या फिर दिया, तो अगर आपने किसी को दिया है तो वो पैसे आने से रहे, और अगर आप कहीं से कर्ज लिए हैं तो ऐसी ऐसी परेशानियां आएंगी, आप कर्ज वापस कर ही नहीं पाएंगे। तो हमेशा ही इन बातों को ध्यान रखिएगा। रविवार इस दिन भी कहते हैं ये खाली दिन है, कर्ज लेने देने से बचना चाहिए। दोस्तों, कर्ज अब आप ले चुके हैं, जीवन में परेशानियां ही परेशानियां हैं, तब इससे मुक्ति पाने के लिए हम तमाम तरह के प्रयोग करते हैं। उसी में हम आप आज आपको दो तीन ऐसे विस्तार से आपको उपाय बतलाएंगे जिसको करने के बाद आप कर्ज से मुक्त हो सकते हैं। तो इसी क्रम में हम सबसे पहले आपको बतला दें, अगर आपसे किसी ने कर्ज लिया है, आप परेशान हैं, तब क्या करेंगे? रविवार से दिन शुरू करना है लगातार 27 दिनों तक। भगवान सूर्य को जल में एक चुटकी लाल मिर्च के बीज डालकर जल अर्पित करें और उनसे प्रार्थना करें आपका जिसने पैसा लिया है वो आपको मिल जाए। और इस बीच इन 27 दिनों के बीच जितने भी शनिवार मंगलवार आते हैं, आप उनसे अपने पैसे वापस लेने के लिए यानी मांगिए उनसे। आपको यकीन मानिए बहुत जल्द पैसे मिल जाएंगे। दूसरी बात अब हम आपसे कहने वाले हैं, आप कर्ज के दलदल में खुद फंस गए हैं, चाहते हैं इस दलदल से निकले। दोस्तों, एक बात हम यहाँ कहना चाहेंगे, उपाय तभी काम करेगा जब आपके अंदर की इच्छा भी रहेगी, हाँ हमें कर्ज से मुक्त होना है। ये नहीं कि उपाय कर लिए अब खुद ब खुद पैसा आएगा, वापस आप कर्ज से मुक्त हो जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। यकीन मानिए, आप उपाय भी कीजिए और प्रयास भी कीजिए, जीवन सार्थक होता है, सफल होता है। तो सबसे पहले तो हम आपको बतलाएंगे, ज़्यादा परेशान ना करते हुए, अगर आप कर्जों से बहुत परेशान हैं, कर्ज आपको बहुत परेशान कर रहा है, आपको लगता है लाभ नहीं हो पा रहा है, तमाम प्रयास के बाद भी आपका कर्ज उतर नहीं पा रहा है, तब क्या करेंगे? ऐसी दशा में एक पान का पत्ता लें और उसके चिकना साइड, पान का पत्ता पीछे से रूखा होता है, सामने से चिकना होता है, उस पे लौंग रखिए, दो रखिएगा, दो इलायची रखिए और पान के पत्ते को मोड़ कर बिल्कुल पान के तरह बीड़ा बना लें। अब हनुमान जी के चरणों में रख दे। हनुमान जी के मंदिर जाइएगा, मंगलवार के दिन कर सकते हैं, शनिवार के दिन कर सकते हैं, ये दो दिन कर्ज के लिए ज़्यादा उत्तम रहते हैं। वैसे आप किसी भी दिन कर लें, अगर आपको जैसी भी सुविधा हो आप कीजिए, क्योंकि भगवान तो हर दिन हर किसी की सुनते हैं। तो आप ये जो आपने बीड़ा बनाया, मंगलवार या शनिवार की शाम में रखना है आपको हनुमान जी के मंदिर में, और तीन महीने तक लगातार ऐसा करें। अगर कर्ज चुकाने के रास्ते बंद हो चुके थे तो वो खुलेंगे। इन तीन महीनों में ही आप कर्ज चुकाने की स्थिति में आ जाएंगे या धीरे-धीरे करके आपके पास पैसे भी आएंगे, आप कर्ज से मुक्त भी होना शुरू हो जाएंगे। बहुत ही अचूक टोटका है, इसका कोई काट है ही नहीं। दिल से कीजिएगा, आत्मा से कीजिएगा, फिर देखिए कर्जों से कैसे मुक्ति मिलती है। अब हम आपको दूसरा उपाय बतलाते हैं। एक पान का पत्ता, कहते हैं पान के पत्तों में जादुई हो, प्रयोग होती है, जादुई असर होती है, या कहें तो जादू होता है। आप अपनी मुश्किलों को दूर कर सकते हैं पान के पत्ते से। कैसे? चलिए हम बताते हैं। जो पान आप खाते हैं उसी पत्ते की हम बात कर रहे हैं, और वो पत्ता बिल्कुल साबुत होना चाहिए, कहीं से भी कटा फटा हुआ नहीं होना चाहिए, हैंडल भी नहीं टूटा हुआ होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। हमने पहले भी जो उपाय बतलाया उसमें भी इस बात का ध्यान रखिएगा। और पत्ता हमेशा ही हरे रंग का लेना है, छोटा बड़ा कोई मायने नहीं रखता। पीला पत्ता मत लीजिएगा, एकदम ग्रीन सुंदर सा पत्ता लीजिएगा देखकर।
दोस्तों, अब हम जो आपको उपाय बतलाने जा रहे हैं वो है आपके व्यवसाय में बरकत के लिए, धन आने के लिए। अगर आपका व्यवसाय में बरकत नहीं है, नियमित रूप से धन नहीं आता है, आप जॉब भी करते हैं, आपको तनख्वाह नियमित रूप से नहीं मिलती, तो ऐसे में आप एक उपाय करें। दोस्तों, एक पान का पत्ता ले, बिल्कुल साबुत, टूटा फटा हुआ, कटा हुआ, पीला नहीं, डंठल के साथ साबुत पत्ता लें और चिकना साइड होता है, एक होता है खुरदरा साइड, तो आपको चिकना साइड नीचे कर लें और खुरदरा साइड ऊपर कर लें। अब खुरदरा साइड वाले यानी उल्टा साइड का पत्ता, उस पर गुलाब की कुछ पंखुड़ियाँ रखिए, दोनों हाथों में लें, माँ दुर्गा को अर्पित कर दें। ये प्रयोग आपको हर शुक्रवार के दिन करना है। धन आता रहेगा, बरकत होती रहेगी, आपका दुकान दिन दूना रात चौगुना चलेगा। करके देखिए, याद रखिएगा, हर शुक्रवार के दिन करना है। दोस्तों, हमने कहा चार उपाय, हम चार ही बतलाएंगे, हमने दो बतला चुका, अब तीसरा जान लें। अगर आपका कोई काम है जो बन नहीं रहा, बेटी का विवाह तय नहीं हो पा रहा, आपका जॉब में प्रमोशन नहीं हो रहा, बेटा को जॉब नहीं मिल रहा, पत्नी भी परेशान है, यानी भाई महिलाओं को भी तो परेशानी आती है, मान लेते हैं उनके कोई मन में कुछ इच्छाएं हैं वो पूरी नहीं हो पा रही है, तमाम तरह की ऐसी चीज़ें होती हैं जीवन में जो कहीं ना कहीं अटक जाती है। आपने मकान बनवाने का सोचा है, मकान नहीं बनाने का जतरा नहीं बन रहा है, मकान स्टार्ट तो कर दिया, पूरा नहीं हो रहा है, काम पेंडिंग ही पड़ा हुआ है। तो इस तरह की जब समस्या हो तब कहने का तात्पर्य है आपका कोई बहुत बड़ा काम जो काफ़ी समय से रुका हुआ है, आपका मकान, आपकी नौकरी, विवाह फाइनल नहीं हो पा रही है, फाइनल हो गई तो तारीख नहीं मिल पा रही है, ऐसी दशा में एक पान का पत्ता लें। उस पान का पत्ता याद रखिए, यहाँ भी वही नियम है, पान का पत्ता कटा फटा हुआ नहीं होना चाहिए, टूटा हुआ नहीं, बिल्कुल ग्रीन कलर का एकदम सुंदर सा आपको लेना है, एक साबुत पान का पत्ता। अब उसका चिकना हिस्सा जो है उसे नीचे कर दे और खुरदरा हिस्सा यानी पीछे वाला पार्ट ऊपर रखें, यानी उल्टा करें। अब उस पान के पत्ते पर दो लौंग रखें और दोनों हाथों से बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें और प्रार्थना करें जो आपके काम में रुकावटें हैं वो इस पान के पत्ते के साथ बह जाए। और ये प्रयोग आप दो से तीन महीने लगातार कीजिएगा। प्रयोग आपको मंगलवार या शनिवार के दिन कीजिए या रविवार के दिन। ये तीन दिन जो होते हैं वो टोटके के लिए बहुत अच्छे होते हैं।
आप देखिएगा, दो से तीन महीने तक लगातार करने से आपके काम में जो रुकावटें हैं वो दूर होंगी और आपको काम में सफलताएँ भी मिलने लगेंगी। बहुत ही सिंपल सा उपाय है और ये तीन उपाय जीवन में कहीं ना कहीं आपको तरक्की जरूर देंगे। चलिए, अब इतनी चीज़ें हमने बात की, शादी विवाह, घर, मकान, प्रमोशन, परेशानियाँ, उसके बाद हमने बात की आपके कर्जे की। अब हम बात करते हैं धन तक आपको मिल गया, अब स्वास्थ्य। अब स्वास्थ्य के बिना तो पूरा जीवन कंप्लीट ही नहीं होता, क्योंकि स्वास्थ्य सबसे बड़ा धन है। अगर आपकी कुंडली में सर्जरी के योग है, आपका स्वास्थ्य बहुत खराब है, बहुत गड़बड़ है, आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तब करेंगे उपाय। एक पान का पत्ता लीजिए, बिल्कुल वैसा ही जैसा हमने पहले कहा। अब चिकने साइड यानी सीधा साइड सिंदूर से उंगली में आप सिंदूर लगाइए और उस पत्ते पर लिखिए राम, और सामने साइड से ही हनुमान जी के चरणों में चढ़ा दें, यानी जिस साइड से आपने लिखा है। ऐसा आपको नौ मंगलवार करना है और शाम के समय करना है। आपकी स्वास्थ्य की परेशानियाँ जरूर दूर हो जाएंगी। तो दोस्तों याद रखिएगा, शाम के समय आपको हनुमान जी के चरणों में अर्पित करना है। और कोई भी उपाय हमने जितने भी दिन लगातार कहे हैं, आप लगातार ही कीजिएगा। अब मान लेते हैं आप पुरुष हैं, आप नहीं कर पा रहे हैं, तो आपकी माँ है, बहन है, पत्नी है, बच्चे हैं, कोई भी कर सकते हैं। आप महिला हैं, आपके भी घर में जो भी हैं, आपको टाइम नहीं है तो कोई भी कर सकते हैं। बस प्रेम भाव होना चाहिए, भक्ति भाव होना चाहिए, दिल से आत्मा से बुलाइएगा, भगवान आएंगे। हम आपसे विदा लेते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हर हर महादेव।
कि हाँ बहुत कष्ट है, कर्जा भी बढ़ गया, तकलीफें भी बढ़ गई, बहुत दुख भी बढ़ रहा है, कहीं परिवार सही नहीं चल रहा है, तो प्रयास करते रहा करो।